मेरे प्याने देश स्वासियों हम जरा आजहद्वी के पहले के वो दिन याद करें सैकड़ो साल की गुलामी हर कालखन संगर्ष का रहा युवा हो बुजुर्ग हो किसान हो महिला हो आदिवासी हो उन्होंने गुलामी के खिलाब जंग लड़ते रहे अविरत्य जंग लड़ते रहे इतियास गवा है कि 1857 के स्वात्न संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आदिवासी छेत्र से जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था साथियों गुलामी हरा इतना लंबा कालखन जुल्मी शाचक अप्रम पार यातना आएं सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तरकीव है उसके बावजुद भी उस समय की जन संख्या के हिसाप चारिब 40 करोर देश वासी आजादी के पुरव 40 करोर देश वासियों ने वो जजवा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना लेकर के चले एक संकल्प लेकर के चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर्था बंदे बातरम येकी सपना था भारत की आजादी का 40 करोर देश सवासियों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुर्वच से सिर्फ 40 करोर 40 करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड करके फैंक दिया था गुलामी की जंजुरों को तोड़ दिया था अगर हमारे पुर्वच जिनका खून हमारी रगों में है आज हम तो एक सो चालीस करोड है अगर चालीस करोड गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं अगर चालीस करोड आजादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं आजादी लेकर के रह सकते हैं तो एक सो चालीस करोड देश के मेरे नागरीक एक सो चालीस करोड मेरे परिवार जान अगर संकल पर लेकर के चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं कि कदम से कदम मिलाकर कंद से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनोतियां कितनी भी क्यों नहों अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों नहों संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी हर चुनोति को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विक्सिज भारत का लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देश्वासी अपने पुर्शार से अपने समर्पर से अपने बलिजान से आजादी दे सकते हैं आजाद भारत बना सकते हैं तो 140 करोर देश्वासी उसी भाव से संब्रद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिवद्ध थे और आजादी मिली आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिवद्ध था अगर देश के लिए मरने की प्रतिवद्ध था आजादी दिला सकती हैं तो देश के लिए जीने की प्रतिवद्ध था सम्रद्ध भारत भी बना सकती है साध्यों विक्सिद भारत 2047 इस तरफ भाषन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिश्ण चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिए जा रहे हैं और हमने देश वाज़ियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरी को ने विच्षीद भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये है हर देश वाज़ि का सपना उसमें प्रतिमिम्बित हो रहा है हर देश वाज़ि का संकल्प उसमें जलगता है युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीत हो आदिवासी हो पहड़ों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा तब तक विशित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये है और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगोंने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 विशित भारत के लिए कुछ लोगोंने भारत को मैनुफेक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटीज ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतने सालों के बार हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाव दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाव दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाज पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर्ड को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश बैस्थानी अस्वराज के संस्ताओं से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवननस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रतिचिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय व्यवस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ट सिटीज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकूर्दिक अपदाओं के बीच शासन प्रसासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरीष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परमपरिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब हाँ होलिस्टिक हेल्ग केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की परमपरिक आउसदिया और मेलनेस हब के रुपे भारत को विक्सित करना चाहिए कोई कहते है कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी बनना चाहिए कि अब रारत जा Penny चाहिए काहिए को मैं मैं झाल झाल